TatkalNewsLive के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।
नमस्कार, मैं हूं सोनिका और आप देख रहे हो TatkalNewsLive. अभी हम आए हैं मोमिनपुरा में। मोमिनपुरा ट्रेडर्स वेलफेयर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जावेद अख्तर, इनसे हम जानना चाहेंगे। जैसे कि आप सभी को पता है कि इस काल में, आज के दिन में कोरोना की परिस्थिति इतनी बेकार हो चुकी है कि हॉस्पिटल्स में बेड नहीं है। इवन घर में लोग, जो लोग पॉजिटिव हुए हैं उनको भी लोग घर पे रखने के लिए डर रहे हैं। तो इनसे हम जानेंगे कि इनकी अपने समाज के प्रति, अपने हर एक भारतीय नागरिकों के प्रति इन्होंने जो जिम्मेदारी निभाई है वो क्या है। सर, तत्काल न्यूज़ में आपका स्वागत है।
धन्यवाद। हाँ, हमारा मोमिनपुरा वेलफेयर एसोसिएशन ट्रेडर्स का जो है, सबसे पहले ये जो लॉकडाउन हुआ था, इसमें हमारा नागविदर्भ चैम्बर NYCC से हम कनेक्ट है, तो उन लोगों ने जो है इस लॉकडाउन का विरोध किया था। तो उसके मद्देनज़र हमने भी यहाँ पर जो है मोमिनपुरा वेलफेयर ट्रेडर एसोसिएशन ने ये तय किया था कि हम NVCC के साथ जाएंगे और लॉकडाउन का विरोध करेंगे।
क्यों लॉकडाउन का विरोध?
हाँ, लॉकडाउन का विरोध इसलिए करेंगे कि जैसे जो गरीब तबके हैं और आगे में हमारा रमज़ान महीना है, तो इसके पहले भी पूरा रमज़ान जो है वो इसी तरीके से बंद हो गया, चले गया था। पर दो स्थिति है इसमें, एक नागपुर शहर की अभी जो स्थिति है वो भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, उसको भी नज़रअंदाज हम नहीं कर सकते। और ये जो स्थिति है कि गरीब तबके यहाँ पे जो रोज़ कमाने वाले जो है यहाँ पे है लोग, तो उनको भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते।
रोज कमाने रोज खाने वाले।
तो इस बीच में ये तय हुआ था कि हम ये लॉकडाउन जो है वो लॉकडाउन जैसा लॉकडाउन है ही नहीं। ये लॉकडाउन ऐसा है कि कुछ दुकानें चालू कुछ बंद। यहाँ पे मोमिनपुर में अगर आप देखेंगे तो 175 दुकान किराने की है, उसमें डेली नीड्स की अलग है। ऐसे 300-350 दुकान तो ऐसी हो जाती है जो आपने ओपन रखने का उन्हें उसे आदेश दिया है। तो इससे ये लॉकडाउन से हमें ये समझ में नहीं आ रहा है कि कोरोना से कैसे बचेंगे लोग। हर लोग रोड पर है, सरकार की गाइडलाइन भी कुछ समझ में नहीं आ रही है कि अगर बस में तुम्हें जाना है तो सीट पे ही बैठ के जाओ। हमारा ये सरकार से है कि अगर आपको लॉकडाउन करना है और नागपुर की स्थिति ऐसी है जैसे हम देख रहे हैं, तो लॉकडाउन कर रहे तो पूरा यानी कुछ भी चालू ना रहे, संपूर्ण लॉकडाउन जो होता है वो करा जाए। ये नहीं कि कुछ चालू है। आप देख रहे होंगे पूरे नागपुर की स्थिति देख लो, दुकानदारी खाली दुकानदार बंद है, बाकी सारी चीज़ें चालू है। रोड पे देख लो, पेट्रोल पंप पे देख लो, तो हर जगह भीड़ आपको नज़र आएंगी। तो अभी नागपुर की स्थिति जो है इसमें तो पूरा लॉकडाउन होने को होना, पर ये ऐसा लॉकडाउन नहीं होना।
लेकिन गवर्नमेंट ने अपने तरफ से तो लॉकडाउन और गाइडलाइन लगा दी है, लेकिन पब्लिक तो मान नहीं रही है ना।
हाँ, पब्लिक नहीं मान रही है। पब्लिक मानने के लिए उन्हें भी गवर्नमेंट का ये है कि गवर्नमेंट को भी कुछ करना चाहिए। हाँ, कुछ मतलब ये कि उन्हें आम लोगों से मीटिंग करना चाहिए।
कुछ मतलब क्या?
वो कैसा होता है कि एक जगह मीटिंग होती है, मीटिंग होने के बाद में ये होता है कि ठीक है फैसला उधर से ही हो जाता है। आम लोगों के बीच में प्रतिनिधि जो गवर्नमेंट का है वो नहीं आता है। वो पहले उनको समझाना चाहिए, बताना चाहिए सिचुएशन क्या है, स्थिति क्या है, हॉस्पिटल में बेड्स अवेलेबल नहीं है, ये सब आम लोगों को नहीं पता है ना।
हाँ।
तो ये उनका काम है कि वो बताए और उसके बाद में कुछ निर्णय ले। अब एकदम से उठा के आपने पहले महाराष्ट्र गवर्नमेंट की आई कि सैटरडे संडे बंद रहेगा, तो हमारे मोमिनपुरे के दुकानदार पालन कर रहे हैं सैटरडे संडे फुल लॉकडाउन का, वो तो विरोध है ही नहीं। उसके बाद में 8 बजे के बाद में भी हम दुकानदारी बंद कर दे रहे हैं। अगर आप बोलेंगे कि नहीं आप दुकानदारी बंद कर दो और हम सब चालू रखेंगे, हम बियर बार चालू रखेंगे, हम रेस्टोरेंट चालू रखेंगे और जितनी भी चीज़ें सब चालू रखेंगे, खाली आप दुकानदारी बंद कर दो, तो हमारे मोमिनपुरे की दुकानदारी से तो कोरोना फैलने वाला नहीं है। वो इसलिए कि अगर हमारे यहाँ पे जो है 90% जो है मुस्लिम लेडीज़ के मार्केट है, कपड़ों के और भी चूड़ी ये वगैरह जितने भी है वो मार्केट है, तो उसमें ऑलरेडी जो लेडीज़ से जो आती है तो वो पूरा, हाँ, मुस्लिम कम्युनिटी की जो लेडीज़ आती है तो पूरा नकाब में आती है, तो वो मास्क का उनको ऑलरेडी मास्क लगा हुआ रहता है।
मुस्लिम कम्युनिटी की लेडीज आती है वो
और जो दुकान में जो रहते हैं वो ऑल सभी लोग सैनिटाइज़र मास्क का सभी लोग इंतज़ाम करके रखे हुए हैं। तो ये मेरा कहने का मतलब यही है कि आप खाली दुकानों को टारगेट नहीं कर सकते, कुछ दुकानों को और सारी चीज़ें चालू। तो ये लॉकडाउन का हमारा विरोध था। उस बीच में अगर मोमिनपुरा में जो घटना घटी 2 दिन पहले, तो ऐसा कुछ घटना नहीं था, खाली कुछ लोगों ने।
नहीं, आपने अपने तरफ से क्या कदम उठाए कि शॉप शुरू रहने चाहिए, सिर्फ मोमिनपुरा के ही नहीं बाकी जितने भी व्यापारी वर्ग है उनको भी नुकसान हो ही रहा है।
अनएक्सपेक्टेड
हाँ, नहीं तो हमारा NVCC जो हम जिससे NVCC से हम कनेक्ट है, तो हमारा यही कहने का मतलब है कि नहीं, लॉकडाउन की ज़रूरत है। हम भी समझ रहे हैं क्योंकि हम भी डेली इसमें काम कर रहे हैं हॉस्पिटल लाइन में, जो जिसकी डेथ हो जाती है उनको कब्रिस्तान में तदफीन करने का काम भी हम कर रहे हैं। आज ही अभी अभी हमारे पास, आज हमारा दिन है तो हमारे पास 11 मौत मुस्लिम बॉडीज़ की आ चुकी है। हमारे लिए
क्या क्या कर रहे हो आप अपनी ओर से?
अपनी ओर से हम लोग ये करते हैं कि जो NMC है वो उसको उससे हमारे को बॉडी हैंडओवर होती है।
अच्छा।
बॉडी हैंडओवर होने के बाद में हम उन्हें कब्रिस्तान लेके जाते हैं और जो तरीके से हमारे रीति रिवाज, मुस्लिम रीति रिवाज के हिसाब से गवर्नमेंट रूट को फॉलो करते हुए हम उन्हें वहाँ पे तफीम करते हैं,
गवर्नमेंट रूल के हिसाब से और सामाजिक रूल के हिसाब से
अच्छा।
कब्रिस्तान में ले जाके उन्हें दफनाते हैं।
दफना देते
तो स्थिति ख़राब है, 11 मौत अभी तक हो चुकी है और अभी पूरा दिन शाम बाकी है, अभी कितना होता है ये पता नहीं। तो इसके तो हम खिलाफ में है कि आप अगर लॉकडाउन करना है आपको तो पूरा करिए, पर ये वाला लॉकडाउन तो हमें बर्दाश्त नहीं है, इसीलिए हम इसके विरोध में भी है ये लॉकडाउन के।
आपको क्या लगता है कि लॉकडाउन अगर कंप्लीटली करा जाए, संपूर्ण लॉकडाउन अगर करा जाए, तो क्या ये मौत का जो आंकड़ा है वो कम हो सकता है या संक्रमण कम हो सकता है?
जी नहीं, कि इसके पहले जैसे हुआ था कि मौत का आंकड़ा जब पहला लॉकडाउन जब लगा था तो इतनी मौत का आंकड़ा बढ़ा हुआ नहीं था और फुल लॉकडाउन था हमारे यहाँ।
संक्रमण।
तो इससे होगा ना, जब घर में लोग रहेंगे, बाहर नहीं निकलेंगे। अब स्ट्रिक्ट वाला जो लॉकडाउन होता है वो होना, जब बाहर नहीं निकलेंगे तो इससे कम होगा मामला, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि अभी स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है नागपुर शहर की।
पिछले साल के मुकाबले और इस साल के मुकाबले जो लॉकडाउन लगा है, इसमें आपको क्या फर्क नजर आ रहा है?
इस साल तो लॉकडाउन ही नहीं है मेरी नज़र में, ये कोई लॉकडाउन, इसको लॉकडाउन कह ही नहीं सकते हम।
क्या प्रशासन खुद सख्ती नहीं ले रही है जनता की ओर?
हाँ, प्रशासन।
नहीं, जब ज़रूरत नहीं थी लॉकडाउन उस लेवल पे लगाने की, पिछले साल रूमर ज़्यादा था, कोरोना के पेशेंट नहीं थे उतने, जो मौतें हो भी रही थी वो नेचुरल हो रही थी। गवर्नमेंट अपने तौर पे वो मरने वालों का रिकॉर्ड कोरोना से जोड़ जोड़ के बता रही थी। सबसे पहली मौत हमारे एरिया में हुई थी, तो पूरे एरिया को ये सील कर दिया गया था, कोई बच्चा कोई बड़ा बाहर निकल नहीं सकता था। अगर निकलता था तो पुलिस वाले लाठियों से उसकी पिटाई करते थे। यहाँ तक कि इतनी कड़क यहाँ पर पुलिस वालों ने किया था कि बहुत से लोग जो बीमार थे, जिनको हॉस्पिटल ले जाना बिल्कुल ज़रूरी था, ऐसे लोगों के भी लिए पुलिस वालों ने पेशेंट को हॉस्पिटल तक नहीं ले जाने दिए। ऐसे 2-3 केस हुए कि लोग यहीं पर ही मर गए। लोग आखिर अब जो आज जो स्थिति है तो यकीनन कोरोना है, बहुत बुरे तरीके से फैला हुआ है, और जो रूल पिछले साल जो लाया गया था वो रूल अब होना चाहिए था, लेकिन अब जो है गवर्नमेंट उस हिसाब से उल्टा चल रही है। गवर्नमेंट ने नॉर्मल लेवल पे लॉकडाउन लगाया है और गवर्नमेंट के पास में 13 महीने का जो वक्फा गुजरा है पिछले साल से, गवर्नमेंट के को पता था, उनके पास में एक्सपर्ट थे, उनका पूरा स्टडी था कि कोरोना हो रहा है और इसका सेकंड लहर भी आएगा, इसका थर्ड लहर भी आएगा। तो गवर्नमेंट ने सबसे पहले अपने मेडिकल सुविधाओं को बढ़ाना था, उसके तरफ ध्यान देना था, भले से दूसरे जो स्ट्रक्चर है, दूसरे जो डेवलपमेंट है उसको रोक के इधर में मेडिकल सुविधाओं को बढ़ाना था। आज की स्थिति में
अभी क्या कमी लगती है आपको मेडिकल सुविधाओं में? जैसे कि आपका जाना आना तो अभी रोज का ही होगा।
पूरा हाँ।
मेडिकल सुविधा में तो इतनी कमी है कि हम बता नहीं सकते। गवर्नमेंट हॉस्पिटलों में इतनी कमी है कि अभी अगर मेवा हॉस्पिटल में आप चले जाओ, एक नॉर्मल पेशेंट है जो अभी उतना बिगड़ा नहीं है और उसकी कोविड की जांच नहीं हुई है और उसे एडमिट करना है तो आप उसे एडमिट नहीं कर सकते अभी, क्योंकि एक सारी वार्ड जो बनाया है, 41 नंबर वार्ड उन्होंने बनाया है, वो ऑलरेडी पूरा फुल है। वहाँ पे कोई पेशेंट अगर जा रहा है, 8 नंबर ओपीडी, कोरोना ओपीडी है वो, वहाँ पे अगर कोई जा रहा है तो उसे सबसे पहले ये कहा जा रहा है कि आपके पास कोविड रिपोर्ट है क्या। अगर कोविड रिपोर्ट नहीं है तो वो गोल गोल वहीं पर ही घूम रहा है और उसे ये कहा जा रहा है कि आप जब तक कोविड रिपोर्ट नहीं आएंगे आपको हम लेंगे नहीं, एडमिट नहीं करेंगे। ये एक बात हो गई। वेंटिलेटर की सिचुएशन ये है कि 15-15 पेशेंट जो है वो वेटिंग पर है कि वेंटिलेटर उनको लगना, यानी अभी अर्जेंट में लगना चाहिए पर उन्हें नहीं लग पा रहा है।
वेटिंग में है, आवश्यकता है, अर्जेंट
लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से तो बार बार यही बताया जा रहा है कि सब सुविधा अवेलेबल है, बेड की भी है, वेंटिलेटर की भी है, ऑक्सीजन की भी है।
नहीं है।
तो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट, मैं यही तो कह रहा ना, गवर्नमेंट से मेरी एक डिमांड ये है कि आपके प्रतिनिधि जो है वो हॉस्पिटल में भेजिए, वहाँ जब वो आएंगे ग्राउंड लेवल पे रिपोर्टिंग करेंगे तो आपको पता चलेगा ना।
हम्म हम्म हम्म
आप भिजाते ही नहीं हो और खाली वहाँ बैठ के बातें करते हो। तो देखने में आप, मैं तो आपसे आनो वो करता हूँ कि आप आइए, मैं भी आपके साथ रहता हूँ और क्या हो रहा है मैं आपको बताता हूँ। वहाँ पे हॉस्पिटल में डॉक्टर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, नो डाउट। यानी इस महामारी में मैं उनको सल्यूट करता हूँ कि इस महामारी में वो इतने सारे पेशेंटों को देख रहे हैं, नो डाउट। पर गवर्नमेंट के तरफ से जो सुविधा होना चाहिए वो सुविधा नहीं मिल रही है, डॉक्टर को भी नहीं मिल रही है और हॉस्पिटल में भी नहीं मिल रही है सुविधा, क्योंकि वेंटिलेटर की इतनी कमी है जिसकी कोई हद नहीं। आप कहीं पर भी जाओगे पूरे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में वेंटिलेटर खाली नहीं है। वेंटिलेटर अगर किसी को मिल भी जा रहा है तो उसका चार्ज जो है 1 लाख रुपए तक जा रहा है वन डे का, यानी ब्लैक हो रहा है सब।
ये प्राइवेट के अंदर में
रेमडेसिविर इंजेक्शन जो है अभी जो लग रहा है पेशेंटों को,
हम्म
उसका ब्लैकमेलिंग हो रहा है, शॉर्टेज बताया जा रहा है।
उसका भी जो है ब्लैक मेलिंग चालू हो गई, शॉर्टेज चालू हो गया है, यानी बड़े बड़े हॉस्पिटल में सप्लाई हो जा रहा है, वो आम लोगों को नहीं मिल पा रहा है उस ये सारी चीज़ें। तो नागपुर शहर में मैं पालक मंत्री साहब से कहना चाहता हूँ कि बहुत सारी प्रॉब्लम है। आप वहाँ रह के स्टेटमेंट दे देते हो खाली कि नागपुर शहर में सारी चीज़ें अवेलेबल है, मेरे हिसाब से अभी नहीं है। ये जैसी महामारी चल रही है, खुदा ना करे अगर ऐसे ही चलता रहा तो वैसे ही बहुत ज़्यादा भयानक होंगी।
आगे की स्थिति बहुत भयानक होंगी।
और वैसे ही हॉस्पिटलों की जो अभी आप स्थिति कवर करिए, वहाँ पे बहुत बुरे हाल है, इतने बुरे हाल है कि मैं बयान नहीं कर सकता अभी। और बॉडीज़ भी इतनी है हॉस्पिटल में कि रखने की जगह नहीं है, इतनी बॉडीज़ है। आप मेडिकल चले जाइए या मेवा चले जाइए, वहाँ पे आप देखिए कि बॉडी 30-30 35-35 बॉडी ऐसे नीचे रखी हुई है।
संक्रमण एकदम से बढ़ने का आपको क्या लगता है, क्या रीजन हो सकता है कि ये आम जनता पालन नहीं कर रही है या सीरियसली नहीं ले रही है इस चीज को?
ये इसका कैसा है कि हमें पता ही नहीं था कि नागपुर इतनी जल्दी हॉट स्पॉट कैसे बन गया।
क्योंकि पिछले साल के मुकाबले तो इस साल तो बहुत ही ज्यादा है।
बहुत ज़्यादा है और इसमें हमने ऐसे ऐसे लोगों को खोया है कि हम बता नहीं सकते।
यंग यंग लोगों की भी डेथ हुई है,
हम्म हम्म
18 साल से लेकर 50 साल तक के हमने सबको बॉडी को दफन किया है।
ये लोगों के ही डेथ रेशो ज़्यादा है।
हम्म हम्म
तो इसमें यानी ऐसा नहीं है कि जो यानी बूढ़े आदमी है जिनको ऑलरेडी बीमारी है उसकी ही डेड हो रही है, इसमें नौजवान की भी डेड हो रही है, 15 साल, 18 साल, 22 साल, 25 साल तक के लोगों की डेड हो रही है इसके अंदर। तो ये जो वायरस है ये अभी तो और ज़्यादा ख़तरनाक होके आया है, ये हमारा मानना है ऐसा। पर इसके लिए कुछ भी सरकार के पास जो है अभी नागपुर शहर में जैसा होना चाहिए वैसा कुछ भी सरकार करते हुए हमें तो नज़र नहीं आ रहा है।
आपके हिसाब से क्या करना चाहिए गवर्नमेंट?
हमारे हिसाब से गवर्नमेंट ने ये करना चाहिए कि अभी तत्काल प्रभाव से सारी चीज़ें छोड़ के आपको खाली हेल्थ पे ध्यान देना चाहिए।
मैं बताना चाहता हूँ गवर्नमेंट ने क्या करना चाहिए। आपके चैनल के माध्यम से मैं सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों तक ये बात पहुंचाना चाहता हूँ।
बिल्कुल बताइए।
आज की जो भयानक स्थिति हुई है इसको संभालने के लिए अगर सबसे मेन आवश्यकता है तो वो है डॉक्टरों की। डॉक्टर अपने अपने लेवल पे काम कर रहे हैं, अपने अपने हिसाब से काम कर रहे हैं। मैं कहता हूँ गवर्नमेंट ने रेलवे को प्राइवेटाइजेशन कर दिया, बैंकों को कर रही है, पोस्ट ऑफिस को कर रही है। तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि आज के हालात में और आगे पता नहीं है कोरोना को लेकर और कौन कौन सी सिचुएशन बनती है, तो गवर्नमेंट ने हॉस्पिटल डिपार्टमेंट को, जितने भी प्राइवेट हॉस्पिटल है सबको गवर्नमेंट ने अपने अंडरटेकिंग लेना चाहिए, अपने प्लेटफॉर्म पे लेना चाहिए और आम लोगों का इलाज वहाँ से रीजनेबल रेट के ऊपर में करना चाहिए ईमानदारी से। क्योंकि प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर में आज के तारीख में पैसे की कोई लिमिट ही नहीं रही है। एक पेशेंट के पीछे 10 लाख, 12 लाख, 15 लाख रुपया तक खर्चा आ रहा है। जान की कोई गारंटी नहीं है कि पेशेंट बचेगा कि नहीं बचेगा। पेशेंट तो अपनी जान से चले जाता है, लेकिन उसके पीछे जो परिवार है कर्जे बाजारी के इससे वो बेमौत मारा जा रहा है। ऊपर से ये लॉकडाउन की सिचुएशन, कारोबार बंद, आदमी को आज की स्थिति में अपना घर खर्चा चलाना मुश्किल है, स्टाफ का कैसा खर्चा निकालेगा, अपना किराया भाड़ा कैसा निकालेगा, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा हुआ है हम लोगों के सामने। तो इसलिए हमारी एक इच्छा यह है कि कारोबार को जैसे भी हो सकता है शुरू रखा जाए, भले से आप टाइम को डिवाइड कर दिया जाए, सबको 4-4 घंटे का समय दे दो, मार्केट में क्राउड मत होने दो, लोग अपना काम करेंगे, काम पूरता रहेंगे, मार्केट में अपना घर वापस चले जाएंगे। लेकिन ये कोई तरीका नहीं है कि टोटल तरीके से आप 20-25 दिनों के लिए बंद करके अपने घर में बैठे रहे। पिछला लॉकडाउन 3 महीने का था, लोगों ने बड़े खुशी खुशी गवर्नमेंट के इस बात को माना, उनकी गाइडलाइन को माना, अपने घर में बैठे रहे। और बैठे भी नहीं रहे, जहाँ जहाँ अपने आस पड़ोस में या जहाँ जहाँ जिस जिसको अनाज की ज़रूरत है, खाने पीने की ज़रूरत है, दवाई की ज़रूरत है, एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए चले, कभी किसी को ही नहीं ले। लेकिन आज हालात जो है एक साल के बाद में पूरे तरीके से उल्टे हो गए। लोग इस स्थिति में भी नहीं है आज के तारीख में कि अपने घर का खर्चा चला पाए वो, समझे।
दूसरी बात है कि बहुत से लोगों की कंप्लेंट आ रही है हमारे पास में कि जैसा आपका जो इलेक्ट्रिक बिल है और बोले इस लॉकडाउन के अंदर हम एक महीने से घर पे बैठे, कोई काम नहीं है और MSEB वाले आकर लाइट काट दे रहे बिना नोटिस के, तो इस बारे में आप पालक माननीय अपने यहाँ के मंत्री जी को क्या बोलेंगे इस बारे में?
मंत्री जी के सामने इससे पहले भी जो लॉकडाउन हुआ था, हमने ही नहीं पूरे शहर के लोगों ने उनसे रिक्वेस्ट किया था कि भाई ये जो 3 महीने के लॉकडाउन में लोगों के पास में इलेक्ट्रिक जो बिल आया है इसको माफ़ किया जाए, नहीं अगर माफ़ कर सकते तो इसको कम से कम इसमें चार्जेस लिया जाए। लेकिन उन्होंने ऐसा किसी भी किस्म का कोई छूट नहीं दिया, ना ही किसी को माफ़ नहीं किया। बैंकों ने जो लोगों पे लोन था उसका इंटरेस्ट के साथ में पैसा बराबर मांगा। जो कारपोरेशन की दुकानें, कारपोरेशन ने लॉकडाउन करवाया था, लोगों को घर से निकलने नहीं दिया था, कारपोरेशन की दुकानें, NIT की दुकानें, इन्होंने अपना किराया बराबर पूरा वसूल किया, कहीं कोई छूट नहीं मिली है। तो इसमें आम आदमी देखे अपने को तो किसके तरफ देखे, किसको समझे? इसमें तो तकलीफ चारों तरफ से आम आदमी ही मर रहा है। अभी तो मौत, कोरोना तो एक सर पे सबके खड़ा है, समझे, उससे तो मौत का डर है ही है, लेकिन हर पल, हर लम्हा, हर दिन आदमी अपने परिवार के साथ में देख देख के वैसे ही मर रहा है कि ये मेरे बच्चों का क्या होगा, ये मेरी दुकान का क्या होगा, ये मेरे कारोबार का क्या होगा, मेरे बच्चे की स्कूल की फीस अब मैं कैसा भरूंगा, पहले तो नहीं दे पाया हूँ, आज फिर फीस के लिए फ़ोन आ गया है, ट्यूशन वाले अलग तंग करते हैं। तो आज के तारीख में हर आदमी को चारों तरफ से घिरा हुआ है। ये देखा जाए तो एक तरफ कुआं और एक तरफ खाई। तो इस हालात में अपने आप को संभालना बहुत मुश्किल है। इसीलिए आज के तारीख में कोरोना इतना बढ़ जाने के बावजूद लॉकडाउन हटाने की बात कर रहे हैं लोग, बोलेंगे मरना ऐसा भी है, मरना ऐसे भी है।
MSEB वाले बोलते हैं जिनके ऊपर ज़्यादा लाइट बिल है 5,000 10,000। अब जो गरीब तबके के लोग हैं जिनके कोई आमदनी नहीं, अभी एक महीने से लॉकडाउन चल रहा है, कमाई पूरी खत्म हो चुकी, बाकी वो गरीब बंदा अगर MSEB में जाता है वो बोलता है कि हम इंस्टॉलमेंट में देने को तैयार है, बाकी MSEB वाले इंस्टॉलमेंट लेने को तैयार नहीं है। इसके बारे में आप क्या बोलेंगे?
आप जैसा बता रहे एक महीने से लॉकडाउन चल रहा है, मेरी निगाह में पिछले एक साल से लॉकडाउन चल रहा है।
जी जी
ऐसे कई लोग आज भी बेकार है, आज भी बेरोजगार है, जिनको काम नहीं मिल रहा है, क्योंकि पिछले लॉकडाउन से स्टाफ दुकान वालों ने कम किए, प्राइवेट वालों ने कम किए, कई लोग बेकारी बढ़ गई है।
जी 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 जी।
तो बेचारे जिनको काम धंधा मिला ही नहीं पिछले एक साल से, तो वो कहाँ से पैसा लाएगा, कहाँ से इलेक्ट्रिक बिल भरेगा, क्योंकि उसके घर में तो खाने पीने के वांदे हैं, वो भर ही नहीं सकता है। तो गवर्नमेंट ने इनके बारे में सोचना चाहिए। ये तो हम तो ओवरऑल गवर्नमेंट की ही जनता है ना, वही हमारे पालक है ना, वही हमारे मालक है, वो जैसा डायरेक्शन देते वैसा हम चलते हैं, लेकिन हमारी भी तो अपनी स्थिति हो ना।
तो इस बारे में पालक मंत्री को आप क्या बोलना चाहते हैं इस मैटर के बारे में? जो गरीब तबके के लोग हैं बिना नोटिस के उनके मीटर काट दिए जा रहे हैं, वो इंस्टॉलमेंट देने को तैयार है, इंस्टॉलमेंट वो लेने को तैयार नहीं है, तो इस बारे में आप पालक मंत्री को क्या बोलेंगे?
नहीं, बहुत पालक मंत्री जी से मेरी बहुत ही मुअद्दबाना तौर पे रिक्वेस्ट है, प्लीज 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 रहम करो, ये तुम्हारी अपनी जनता है, ये भूखे तो मरी मर रही है, लेकिन इससे ज़्यादा ये इलेक्ट्रिक बिल की वजह से जो बार बार आपके डिपार्टमेंट के लोग आते हैं, तंग करते हैं,
हाँ जी।
इलेक्ट्रिक बिल हुआ, स्कूल की फीस हो गई, रेंट हो गया, सबकी सैलरी हो गई, सारी चीज।
स्कूल की फीस हुई है, हाँ बैंक हो गया, तो ये हाँ, तो ये जो है ये हर लम्हा हर पीरियड में कहीं ना कहीं से उसको फोन आते रहते हैं। वो बेचारा अंदर ही अंदर टॉर्चर हो रहा है, बोल भी नहीं पा रहा है,
कोरोना से
पालक मंत्री ने बोले
तो
तो बाद में मरेगा, लेकिन इस टेंशन से, इस भूखमरी से, इस महामारी से जरूर।
थे,
महामारी से ज्यादा मर रहा है।
पालक मंत्री ने बोला था 100 यूनिट माफ हो जाएगा, माफ हुआ क्या किसी का?
जैसे कि आप अभी एक
नहीं नहीं, किसी का नहीं हुआ है, 100 का एक यूनिट माफ नहीं हुआ है।
जैसे कि आप अभी एक सामाजिक कार्यकर्ता हो, सुबह से लेकर शाम तक आप बहुत सारे काम करते होंगे, हॉस्पिटल में जाना है, आम जनता की सेवा करना है, जो भी अपने तरफ से आपको जो बन पड़ता है वो आप करते हो। आपका शेड्यूल कैसा रहता है सुबह से?
सुबह से तो शेड्यूल का तो आप पूछिए ही मत, क्योंकि रात में भी हम अभी नहीं सो पा रहे, क्योंकि अभी कैसा है कि हमने सिलेंडर भी दे रहे हैं, जो पेशेंट को घर पर
हम तो
आप अपनी तरफ से दे रहे हो?
सिलेंडर लग रहा है। हाँ, सिलेंडर अपनी तरफ से दे रहे हैं हमने।
हमारी कुछ संस्थाएं हैं जो
हाँ,
हाँ, कैसी संस्था है आपकी?
काम कर रही है इस लेवल पे है, जैसा जमात इस्लामी हिंद है, इन्होंने पर्सनल लेवल पे कॉरपोरेशन के साथ मिलके जब इन्होंने देखा स्थिति बहुत बिगड़ गई है, पेशेंट बढ़ रहे हैं, हॉस्पिटलों में जगह नहीं है, तो अभी ये जो पांच पावली में क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया था, पुलिस क्वार्टर है, वो बिल्डिंग खाली थी, तो कॉरपोरेशन के साथ टाई अप करके इन्होंने 80 बेड का एक कोविड सेंटर खोला है और वहाँ पर पेशेंट को दवाई भी मुफ्त दी जा रही है, 12,000 तक इंजेक्शन मुफ्त में दिए जा रहे हैं और ऑक्सीजन वगैरह वो वहाँ तो दे ही रहे हैं, उसके अलावा और कहीं किसी को ऑक्सीजन की
हाँ। अच्छा।
बहुत सारे
ज़रूरत पड़ रही है तो वहाँ पर भी वो ऑक्सीजन सप्लाई कर रहे हैं।
ये सब करते समय आपको किसी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है या फिर ऐसा कुछ?
नहीं, दिक्कत तो बहुत आ रही है, इसमें कुछ वो नहीं है। दिक्कत को साइड में रखते हुए हम काम पे खाली ध्यान दे रहे हैं। अभी कैसा है कि अभी हमारे साथ जमीयत उलमा हिंद है, जो वो भी जुड़े हुए हैं, वो भी सिलेंडर अभी नागपुर शहर में सिलेंडर का बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो गया है, अभी सिलेंडर भी अवेलेबल नहीं हो रहा है, तो हम इधर उधर से कैसे भी करके सिलेंडर अवेलेबल करा रहे हैं।
अभी कुछ सिलेंडर सिवनी से भी बुलाए हैं,
यानी बाहर से बुला रहे हैं जहाँ पे नहीं है तो वहाँ से बुला के हम यहाँ पे सप्लाई कर रहे हैं। तो वो सारी चीज़ें लगी हुई है। कैसे भी हम ये चाहते हैं कि अब बस बहुत हो गया, ये महामारी जो है ये ख़त्म होने को ना, हम ऊपर वाले से यही प्रार्थना भी कर रहे हैं, हम दुआ मस्जिदों में हम दुआ भी कर रहे हैं कि ये महामारी जल्द से जल्द ख़त्म हो जाए, क्योंकि अगर अब इससे ऊपर महामारी बढ़ती है तो कुछ बता नहीं सकते कि क्या होगा नागपुर शहर का। तो
आज तो लाशें उठाने वाले भी मिल रहे हैं, पता नहीं कल को लाशें उठाने वाले भी मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं।
अब फिर बाद में लास्ट
आप जब वो बॉडी लेकर कब्रिस्तान में वगैरह जाते हो तो आपको खास किसी बात का ध्यान रखना पड़ता है?
नहीं, कैसा है हमारे, हम जो काम ये कर रहे हैं ये अभी से नहीं कर रहे, तकरीबन हमने
पिछले साल कोरोना के पीरियड से ही कर रहे हैं।
3 साल 300 बॉडीज से ज़्यादा हमने कर चुके हैं ये काम। तो जो एनएमसी की जो गाइडलाइंस रहती है वो गाइडलाइंस के हिसाब से काम करते हैं। हमारे जितने भी लड़के जितने भी रहते हैं वो पूरी पीपी किट्स में रहते हैं। पीपी किट्स के अलावा सैनिटाइज़र और सारी चीज़, मास्क का पूरा हम काम करते हुए हम पूरा काम करते हैं वो चीज़ का। तो उसमें कैसा होता है कि जो एनएमसी की जो गाइडलाइंस है वो गाइडलाइन के हिसाब से हमें पूरा एक मैसेज बना हुआ है, एक व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है पूरे नागपुर शहर का। तो नागपुर शहर में मुस्लिम डेट्स जितनी भी होती है तो मुस्लिम डेट्स के उसके ऊपर मैसेज आ जाते हैं और फिर उनसे कांटेक्ट करके हम पूरी चीज़ें सेट करते हैं उसे कि कौन से कब्रिस्तान में करना है।
आप ये सिर्फ मुस्लिम कम्युनिटी के लिए या फिर सारों के लिए कर रहे हो, सभी के लिए?
हाँ, इसमें कैसा है कि एक एनएमसी से एक डॉक्टर अपॉइंटमेंट है, डॉक्टर नौखरे सर है जो ये बॉडीज़ का काम पूरा देखते हैं।
अच्छा।
तो कभी अगर हमें रात में ये आ जाता है कि घाट पे ये बॉडीज़ छोड़ना है तो हम उनके आवाज़ पे हम घाट पे भी बॉडीज़ लेके जाके छोड़ते हैं। और कभी ये आता है कि हम क्रिश्चियन को भी करना है तो हम उनके भी कब्रिस्तान में ले जाके वो काम कर रहे हैं अभी।
हम किसी को नहीं नहीं बोलते हैं, हमको जैसा ऑर्डर मिलता है उसके हिसाब से करते हैं,
पर प्रॉपर जो है हम मुसलमान का जो है एक भी बॉडीज़ एनएमसी जो है पूरी बॉडीज जितनी भी रहती है मुस्लिम बॉडीज़ वो हमारे हैंडओवर करती है और हम उसका पूरा प्रॉपर तरीके से काम करते हैं।
वो हमारे हैंडओवर करते हैं
अगर तत्काल प्रभाव से अगर उनको ज़रूरत पड़ती है तो हम वो भी बॉडीज़ का काम करते हैं।
वहाँ के हालात क्या है? अभी तो सुनने में भी आ रहा है कि शववाहिका की भी कमी होते जा रही है।
शव वाहिनी तो है ही नहीं अभी। एनएमसी ने एक ये जो बस चलती है जो रेड वाली, तो वो रेड बस को उन्होंने शव वाहिनी बनाया है।
सिटी बस,
उसके अंदर 8-8 बॉडी, 10-10 बॉडीज एक साथ, हाँ एक साथ घाट पे जा रही है।
एक साथ। अच्छा।
ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स तो इतनी है कि बता नहीं सकता मैं भी आपको चैनल पे, क्योंकि प्रॉब्लम इतना है। बस मैं ये आपके चैनल से ये अपील करना चाहता हूँ कि अभी जो महामारी है, ये महामारी को देखते हुए हमें प्रशासन का साथ देना है, हमें उनके विरोध नहीं जाना है, क्योंकि हमें ये सोचना है कि अभी हॉस्पिटल की क्या सिचुएशन है। खुदा ना खास्ता अभी मैं यहाँ बैठा हूँ, हम ये काम कर रहे हैं और हमारे घर का जो एक भी बंदा अगर से उसको कोविड हो जाता है तो हम सोच में पड़ जाएंगे कि हम कहाँ लेके जाए, क्या करें, कौन से हॉस्पिटल में इनको लेके जाना, कहाँ भर्ती करना, एडमिट करना, और उसके बाद में जो है कितना पैसा लग जाएगा हम बता नहीं सकते। तो आप इसका यही है कि सोशल डिस्टेंस बनाए रखें, मास्क निकाले ना, मास्क लगाए रखें। हमारी मोमिनपुरा वेलफेयर ट्रेडर्स एसोसिएशन की तरफ से ये यानी यहाँ सभी व्यापारियों से और सभी आम पब्लिक से, आम जनता से ये गुजारिश है, मैं हाथ जोड़ के उनसे गुजारिश करता हूँ कि आप जो है मास्क का इंतजार, मास्क का जो है पूरे तरीके से मास्क लगा के रखिए, कहीं पर भी आप जा रहे हो तो मास्क लगा के रहिए।
सभी लोगों से, आम जनता से, सभी लोगों से।
तो ये अगर लोग हल्के में ले रहे हैं तो फिर उसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि स्थिति जो है वो अभी इस वक्त नागपुर शहर की बहुत ज़्यादा ख़राब है।
क्या है, पहले बात ऐसी थी बचा सकते हैं तो बचा लो, अब मामला ऐसा है कि बच सकते हैं तो बच जाओ, बच जाओगे तो सब कुछ पालोगे।
बच जाओ।
इस हिसाब से आज की सिचुएशन बनी हुई है। बहुत बहुत धन्यवाद।
आपके चैनल का।
जैसा कि आपने देखा कि कोरोना संक्रमण के बढ़ते हुए मामलों को देखकर परिस्थिति इतनी गंभीर हो चुकी है हॉस्पिटल्स की, हर एक जगह की, कि हॉस्पिटल में बेड्स नहीं है, वेंटिलेटर नहीं है, ऑक्सीजन की कमी है। तो इसी के चलते यहाँ पे आज हम आए थे मोमिनपुरा में, जहाँ मोमिनपुरा ट्रेडर्स वेलफेयर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी, उनसे हमने बात की। उन्होंने अपनी मांग रखी है सरकार के सामने कि जो कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही है उसमें उनका सहयोग करें और उनके साथ रहें। लॉकडाउन से जुड़ी और कोरोना से जुड़ी अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहें तत्काल न्यूज़ के साथ। एंड कर दूँ।